नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका mission UPSC में। फैक्ट फॉर प्रीलिम्स में आज हम 10 जुलाई के Current Affairs को डिस्कस करेंगे, जो प्रीलिम्स के हिसाब से तो इंपॉर्टेंट होंगे ही दोस्तों, और डिफरेंट एग्जाम्स के हिसाब से भी इंपॉर्टेंट होंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। फर्स्ट न्यूज है mission Sagar, security and growth all in the region. मतलब जो इंडियन ओशन है हमारा, उसमें सिक्योरिटी बनी रहे और जो तटीय इलाके हैं, तटीय देश हैं, उनका ग्रोथ होता रहे। तो इसके चक्कर में जब कोविड नाइन्टीन आया तो गवर्नमेंट ने आस पड़ोस के जो देश हैं, मालदीव, मॉरिशस, यहाँ पर बहुत अपना योगदान दिया, यहाँ पर दवाइयाँ भिजवाई, यहाँ पर मेडिकल फैसिलिटीज भिजवाई। इससे हमारी जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में एक गुडविल है और सॉफ्ट पावर है वो इंक्रीज होती है। ठीक है, तो कंटेक्स्ट ये है, जो हमारा सागर मिशन है हमारा, security and growth for all in the region, इसके तहत इसको लॉन्च करा गया था 10 मई को और कंप्लीट करा गया 28 जून को। उनचास दिन के अंतर अंतर ये दोस्तों 14,000 किलोमीटर ट्रेवल करा इसने। ठीक है, अब इसमें कहा जाता है मिशन सागर जो है दोस्तों, इसको लॉन्च करा गया है डिलीवर, डिलीवर असिस्टेंस के लिए। मैरीटाइम नेबर्स जो है हमारे कोविड नाइनटीन में पेंडेमिक की वजह से उनको असेंशियल मेडिसिन नहीं मिल पाई, तो उनको असेंशियल मेडिसिन दी गई, हाइड्रोक्लोरोक्विनाइन और टैबलेट्स और आयुर्वेदिक मेडिसिन। ठीक है, तो आईएनएस केसरी ने मिशन सागर के तहत ये काम को किया। हाईलाइट ये है, मॉरिशस और कोमोरोस आइलैंड में हमने मेडिकल असिस्टेंट टीम को डिप्लॉय करा। 600 टन ऑफ फूड आइटम हमने मालदीव्स में भेजा। स्पेशल कंसाइनमेंट हमने आयुर्वेदिक मेडिसिन का मॉरिशस में भेजा। असेंशियल कोविड नाइनटीन रिलेटेड मेडिसिन हमने Madagascar, Seychelles, Mauritius, Comoros island में भेजे और हाइड्रोक्लोरोक्विनाइन डिलीवर करी हमने मडागास्कर और कोमोरोस आइलैंड में। तो इन देशों की जो सब देशों की हमको नीड है, और इन देशों की इसलिए नीड है क्योंकि ये इंडिया के नेबरिंग कंट्रीज में भी आते हैं। क्यों? क्यों इंडियन ओशन से जो बॉर्डर लगता है उसके पास आते हैं, तो ओशन से इनका तटीय इलाके हैं ये, और यहाँ पर हमें नीड है कि यहाँ पर मोनोपोली ना पड़े। स्पेशली हम बात करते हैं चाइना की, चाइना की मोनोपोली इस रीजन में ना बढ़े, इसलिए हम सॉफ्ट पावर का यहाँ पे यूज करते हैं। नेक्स्ट न्यूज है, यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया है कि कैपिटल इन्फ्यूजन, कैपिटल इन्फ्यूजन का मतलब है कि हम पैसा डालेंगे पब्लिक सेक्टर इंश्योरेंस कंपनीज में। तो कंटेक्स्ट ये है, जो तीन हमारी पब्लिक सेक्टर मेन कंपनीज हैं, चा-, Chennai headquarter United India Insurance Company Limited, New Delhi headquarter Oriental Insurance Company Limited, Kolkata headquarter National Insurance Company Limited. इसमें कैपिटल इन्फ्यूजन होगा 12,450 करोड़ का।
और दोस्तों सेंट्रल गवर्नमेंट भी इसमें इंक्लूड करेगी ढाई हजार फाइनेंशियल ईयर में 2019 के इन these company में, ठीक है। अब इसमें कहा जाता है जो इम्पैक्ट है इन इस, इसके अंदर जो फाइनेंशियल, अ, हम इंक्लूजन करेंगे उससे इनको इम्पैक्ट पड़ेगा, इनकी फाइनेंशियल और सॉल्वेंसी पोजीशन स्ट्रांग होगी और जो इंश्योरेंस की नीड है इकोनॉमी में वो करा सकेंगे, क्योंकि जो पॉपुलेशन बढ़ रही है, केसेस भी बढ़ रहे हैं, एक्सीडेंट्स भी बढ़ते हैं और डिफरेंट टाइप्स की जो बीमारी है उससे मैं ये कहना चाहता हूं कि हमारा सबका इंश्योरेंस होना चाहिए और कम पैसों में भी इंश्योरेंस होते हैं। तो, ए, तो इससे क्या होगा, जो इंश्योरेंस की नीड है लोगों की कम इकोनॉमी के अंदर वो बढ़ेगी और चेंजेस आएंगे, ए, पैसे के इन्फ्यूजन से, क्योंकि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को रन करने के लिए मनी की नीड होती है। मनी से ही डाइवर्सिफिकेशन होगा और मनी से ही आप लोगों को कनेक्ट कर सकोगे, ठीक है। अब इसमें फोकस करा जाएगा कि सस्टेनेबल और प्रॉफिटेबल ग्रोथ हो, क्योंकि इंश्योरेंस कंपनी भी घाटे में है तो इनकी प्रॉफिट मेकिंग होगी और सस्टेनेबल ग्रोथ होगा। नेक्स्ट न्यूज है Y S R Reddy, former chief minister of Andhra Pradesh, इनके बर्थडे पर रायतु दिनोत्सवम फार्मर डे कहते हैं इसको, वहां पे आंध्र प्रदेश में बनाया गया। तो क्या कंटेक्स्ट है देखते हैं। कंटेक्स्ट ये है कि इनकी जो बर्थडे थी, 14 चीफ मिनिस्टर जो थे आंध्र प्रदेश के, उनकी बर्थडे पे फार्मर डे को सेलिब्रेट करा गया। पहली बार इसको सेलिब्रेट 2019 में करा गया था। इनका पूरा नाम वाई, वाई एस राजशेखर रेड्डी है, ठीक है। और ये इलेक्ट हुए थे 4 कंसेक्यूटिव टर्म में, मतलब लगातार 20 साल लोकसभा में दोस्तों, और फुल टाइम प्राइम मिनिस्टर रहे 2004 से लेकर 2009 तक, और फिर से री इलेक्ट हुए 2009 में, अ, आंध्र प्रदेश में। लेकिन 2 सितंबर 2009 में एक हेलीकॉप्टर क्रैश में इनकी मृत्यु हो गई थी और ये कहा जाता है कि इन्होंने अपने करियर में कोई भी इलेक्शन नहीं हारा, ठीक है। तो इन्होंने बहुत सारे रिफॉर्म करे एग्रीकल्चर सेक्टर में, हेल्थ सेक्टर में, जिससे आंध्र प्रदेश को बहुत फायदा हुआ, ठीक है। तो वाटर मैनेजमेंट प्रोग्राम चलाया इन्होंने, जल, अ, जले यंगनम, अ, जिसमें 8.2 मिलियन एकड़ लैंड में इरिगेशन का, इंद्रीरम्मू इल्लू जो रूरल पुअर को हेल्प करता है, मकान देता है जो पुअर लोग होते हैं। पवाला वड्डी प्रोग्राम चलाया इन्होंने, जो स्मॉल बिजनेस और एंटरप्रेन्योरशिप जो होती है वुमेन को हेल्प करता है, लोन देता है सब्सिडाइज रेट पे। और इन्होंने 108 एंड 104 हेल्पलाइन सर्विस नंबर भी चलाया जो स्टेट के अंदर आपको सर्विस प्रोवाइड करेगा, और फ्री इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करी फार्मर्स को स्टेट के अंदर दोस्तों, ठीक है। तो इस दिन पर फार्मर डे बनाया गया। ये इनके बेटे हैं, ठीक है, जो इस टाइम चीफ मिनिस्टर हैं आंध्र प्रदेश के। नेक्स्ट न्यूज है ब्लूज।
Bhubaneswar land use intelligence system दोस्तों। इससे क्या होगा, उड़ीसा की जो गवर्नमेंट है वो जो गवर्नमेंट लैंड है उनको सेव कर पाएगी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के द्वारा, मतलब देख पाएगी सैटेलाइट के थ्रू कि कोई अधिकृत मतलब कोई लैंड पर कब्जा तो नहीं कर रहा है, तो इन चीजों को इसके द्वारा देखा जाएगा। तो कंटेक्स्ट ये है, web and mobile based solution name है BLUES Bhubaneswar land use intelligence system. ये गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च करा गया है जिससे वो मॉनिटर कर सके स्टेट की जो लैंड है कैपिटल भुवनेश्वर के अंदर, ठीक है। तो इसको लॉन्च करा गया है क्योंकि lack of adequate transparency and accountability नहीं होती है, क्योंकि कागजी काम में कहीं ना कहीं करप्शन आ ही जाता है, तो हमको अपने आप ही उसको टेक्नोलॉजिकल बेस्ड पर बनाना पड़ेगा जिससे उसके अंदर ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी आए, और जो एनरोचमेंट है, जो लैंड को खरीद फरोख्त का जो कब्जा करने की बातें हैं वो कम हो और केसेस भी जल्दी से दर्ज हो दोस्तों। तो ब्लूज क्या है, ये जियोटेक रेस्पिरेटरी मॉनिटर सिस्टम है जो डिटेक्ट करेगा गवर्नमेंट लैंड जो है भुवनेश्वर में। इस ये high resolution satellite imaginary images देगा जिससे गवर्नमेंट पता लगा पाएगी दोस्तों, ठीक है। और इसमें कहा जाता है दोस्तों कि जो ओडिशा स्टेट है वो पहली स्टेट है जो इस टेक्नोलॉजी के हिसाब से लैंड पर, लैंड ग्रैबर्स पर कंट्रोल कर रही है, ठीक है, ब्लूज के द्वारा, ठीक है। तो ओडिशा स्टेट पहली स्टेट है। तो लिटिगेशन मैनेजमेंट सिस्टम होगा और जल्दी से जल्दी ऑनलाइन एप्लीकेशन द्वारा ये काम को चलाया जाएगा और जो केसेस हैं गवर्नमेंट ऑफिशियल और एडवोकेट के बीच में भी अच्छा कम्युनिकेशन हो पाएगा और केसेस को मॉनिटर करा जा सकेगा इस टेक्नोलॉजी के द्वारा। मतलब आपको पता तो हो सरकार को कि कौन से लैंड पर कब्जा हो रहा है, किस एरिया में क्या काम हो रहा है, तभी तो कार्रवाई होगी ना, तो वो काम ये टेक्नोलॉजी करेगी। नेक्स्ट न्यूज है श्रीलंका और मालदीव्स को कॉन्ग्रेचुलेशंस, क्योंकि उन्होंने Measles और रुबेला को एलिमिनेट कर दिया है जो 2023 का टारगेट था उनका। जो श्रीलंका और मालदीव्स हैं साउथ ईस्ट एशिया रीजन में world health, world health organisation ने इस बात की घोषणा करी है कि उन्होंने Measles और रुबेला वायरस को एलिमिनेट कर दिया है। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन में जो साउथ मतलब साउथ ईस्ट एशिया रीजन में जो कंट्रीज आती हैं उनमें किन किन के नाम हैं? India, Sri Lanka, Bhutan, Bangladesh, Thailand, Maldives, Myanmar, North Korea, Timor Leste, India, Indonesia, Nepal दोस्तों। ये साउथ ईस्ट एशियन रीजन में कंट्रीज आती हैं। मिसल वायरस जो है ये पांच कंट्रीज से एलिमिनेट हो चुका है, Bhutan, Timor Leste, North Korea, Maldives से, ठीक है। Successfully government world health organisation ने इस बात की घोषणा करी थी। और 2019 में श्रीलंका थर्ड नेशन बना जिसने Measles एलिमिनेट करा इस रीजन से दोस्तों, ठीक है। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का ये टारगेट था कि साउथ ईस्ट एशिया से 2023 तक, पहले ये 2020 तक टारगेट, लेकिन इसको बढ़ा दिया था क्योंकि Measles तब तक एलिमिनेट नहीं हुआ था, तो इस टारगेट पे श्रीलंका खड़े उतरे। रुबेला वायरस क्या है, एलिमिनेट हुआ है दो कंट्रीज से, श्रीलंका एंड मालदीव से। और जो टारगेट है रुबेला वायरस का वो भी 2023 है। टारगेट पूछे जाते हैं दोस्तों पॉइंट्स में डाल के, याद रखिएगा। तो ये 10 july की डिस्कशन थी। मैं इस लेक्चर को यहीं पे कंक्लूड करता हूं। इसकी जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगी, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। Thank you, thank you everyone.